चलो जी, कर रहे हैं हम क्लास स्टार्ट। तो हमारा लास्ट क्लास में डिसोल्यूशन का चैप्टर खत्म हो गया था। आज हम करने क्या वाले हैं आपकी वॉल्यूम वन का पार्ट बी। अब ठीक है ना, वॉल्यूम वन का पार्ट बी हम करने वाले हैं। तो न्यू बुक हमारी स्टार्ट होने वाली है। वॉल्यूम कौन सी है? वॉल्यूम वन, और इसका पार्ट बी आपका स्टार्ट होने वाला है आज। ठीक है, बिल्कुल ही नई बुक है आपके लिए, कॉन्सेप्ट भी बिल्कुल नया लेके आ रहे हैं हम। पिछले डिसोल्यूशन तक आप जो भी कर रहे थे वो आप कर रहे थे पार्टनरशिप। ठीक है, +1 में मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, जब +1 का सिलेबस था ना आपका, +1 के सिलेबस में आपने जो भी कुछ किया है प्रोप्राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से किया है। किसके पॉइंट ऑफ व्यू से किया आपने? प्रोप्राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने किया है। यानी कि जो भी बैलेंस शीट्स बन रही हैं, जो भी पी एंड एल अकाउंट बन रहा है, journal entries, ledger, trial balance, सब प्रोप्राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि उस शॉप का एक ही ओनर था, उसकी आप अकाउंटिंग कर रहे थे। हम ये नहीं कह रहे कि बिजनेस छोटा या बड़ा है, मैं बिल्कुल ये बात नहीं कर रहा कि बिजनेस छोटा था, मैं कह रहा हूँ कि सोल प्रोप्राइटर था, चाहे हो सकता है उसका बिजनेस बहुत बड़ा हो। तो +1 में आपने ये सीखा था। अब आप +2 में क्या सीखते होते हो? +2 के सिलेबस में मैंने ये स्टार्टिंग में बताया था, +2 के सिलेबस में अगर जो शॉप्स हैं, बिजनेस हैं, वो प्रोप्राइटर की नहीं है, पार्टनर्स की हैं, पार्टनरशिप की। जैसे आपने सीखा गुडविल, एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, फिर आपने बाद में उनको डिसॉल्व कर दिया, पार्टनरशिप ही खत्म कर दी। एडमिशन या गुडविल से लेके डिसोल्यूशन तक का सफर हमने तय किया था, है ना। तो <coughs> वहां पे आप रिवैल्यूएशन अकाउंट बना रहे थे, गुडविल की ट्रीटमेंट्स कर रहे थे, बैलेंस शीट्स भी बना रहे थे, रियलाइजेशन अकाउंट भी बना रहे थे, ये सब। साथ ही साथ +2 के सिलेबस में और आपके पास क्या चलता है, कंपनी की बुक्स, कंपनी अकाउंट्स। मतलब अब आप देखा जाए तो आपका लेवल और भी बड़ा हो गया है। अब आप लोगों ने कंपनी खोल ली एक तरह से, या फिर किसी की कंपनी खुली हुई है, आप उसकी अकाउंटिंग करवा रहे हो। सबसे छोटा कौन सा होता है? सोल प्रोप्राइटर में, यानी कि बंदे ने दुकान खोली हुई है, वो दुकान छोटी भी हो सकती है, बहुत बड़ी भी हो सकती है। +2 के सिलेबस में आपके पास एक तो आई थी पार्टनरशिप, ये हमारे हम कर चुके हैं, एक चैप्टर हमारा पेंडिंग है। और क्या आया था, अब हमारे पास आ रहा है कंपनी अकाउंट्स। कंपनीज जैसे कि फॉर एग्जांपल रिलायंस, ठीक है, और कौन सी हो सकती है, इन्फोसिस, एप्पल की कंपनी, कोई भी आप कंपनी लगा लो जिन्होंने कंपनी खोली हुई है और उनके हमने अकाउंट्स देखने हैं, क्या उनके अकाउंट्स जो हमने बनाने हैं वो कैसे बनते हैं, क्या डिफरेंस हो सकता है, क्या बैलेंस शीट जैसे पार्टनरशिप या प्रोप्राइटर बनाते थे उनकी बैलेंस शीट तो सेम होती थी, एसेट्स अमाउंट लाइबिलिटीज अमाउंट, क्या कंपनी वाले भी बैलेंस शीट का फॉर्मेट सेम बनाते हैं कि अलग होता है? तो कुछ ऐसे डिफरेंट चीजें निकल के आएंगी। जैसे जैसे आपकी फॉर्मेट बड़ा होता चला जाता है, जैसे कि प्रोपराइटर से पार्टनरशिप, पार्टनरशिप के बाद आ जाती है कंपनीज, तो वैसे वैसे आपकी ना फॉर्मेलिटीज बढ़ जाती हैं। उसका एक रीजन ये होता है कि कंपनी में ना लोगों का पैसा लगा होता है, हम पब्लिक का, हम पब्लिक भी कंपनी में पैसा लगाते हैं उनके शेयर्स खरीद कर। डिटेल में सीखेंगे जब नेक्स्ट चैप्टर आएगा आपका शेयर्स वाला। तो यहाँ पे कंपनी में क्या होता है, पब्लिक मनी इन्वॉल्व होती है हम जैसे लोगों की। किसी ने दस हजार रुपये लगा दिए, किसी ने पांच हजार, किसी ने एक लाख। सुनते हो ना मार्केट में कि मैंने स्टॉक खरीद रखा है, मैंने शेयर्स में पैसा लगा के रखा हुआ है, सुना कभी ऐसे? तो अगर अब कभी बैंक जाओगे या अपने बड़ों की या सीनियर्स की बात सुनोगे ना, तो वो कहेंगे हमने शेयर्स में पैसा लगा रखा है। उसका मतलब है मैंने किसी कंपनी के शेयर्स खरीद रखे हैं। तो जैसे जैसे पब्लिक मनी इन्वॉल्व होगी किसी भी बिजनेस में, वहां पे फॉर्मेलिटीज क्या होती हैं, बढ़ जाती हैं। ये चीज समझ में आ गई। और तीसरा आप क्या करते हो +2 में, एक और एनपीओ, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, या फिर इसको बोलते हैं एनजीओस, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस। ये तीन तरह की फॉर्म्स हैं, बिजनेस फॉर्म्स बोलते हैं इसको, जो आपने +2 में करनी है। पार्टनरशिप हम कर चुके हैं, कंपनी अकाउंट हम शुरू कर रहे हैं। एनपीओ का तो एक ही चैप्टर है सिर्फ, वन चैप्टर ओनली। पार्टनरशिप के तो हमने पांच छह चैप्टर्स किए थे, ऐसे ही कंपनी अकाउंट्स के पांच छह चैप्टर्स हैं, एनपीओ का एक ही चैप्टर है। एनपीओस क्या होते हैं, अनाथालय, स्कूल, कॉलेजेस, कुछ भी लगा लो जो प्रॉफिट के मकसद से नहीं शुरू कर रहे होते बिजनेस, लेकिन कर रहे होते हैं। अगर आप कहीं पे जाओगे हॉस्पिटल में, वो एज ए एनपीओ रजिस्टर होता है, तो हॉस्पिटल में क्या पैसे नहीं लगते? जितने पैसे हॉस्पिटल में लगते हैं उतने तो कहीं भी नहीं लगते। लेकिन उनका मेन मोटिव क्या होता है, हम पैसों के लिए काम नहीं कर रहे, ले करोड़ों रुपए रहे होते हैं, लाखों रुपए रहे होते हैं, लेकिन एनपीओज हमें देखना पड़ता है कि उन्होंने एज अ एनपीओ या एनजीओ या एज अ ट्रस्ट रजिस्टर कराया कि नहीं। तो टोटल तीन तरह की फॉर्म्स होती हैं। कौन कौन सी, एक पार्टनरशिप, एक कंपनी और एक एनपीओ। एनपीओज होते हैं ये थोड़ा डिफरेंट तरीके से काम करते हैं। तो अब हम करने के वाले हैं, अब हम करने वाले हैं कंपनी अकाउंट्स। क्लियर है? +1 का और +2 का सिलेबस क्लियर है ना अब आपको? तो कंपनी अकाउंट्स में हमने देखना क्या होता है कि कंपनी अकाउंट्स कर रहे हैं हम। कंपनी अकाउंट्स का मतलब होता है जो भी कंपनीज हैं, रिलायंस, रिलायंस वाले अब जियो, रिलायंस जियो लगा लो, इन्फोसिस लगा लो, एप्पल की कंपनी लगा लो, कोई भी कंपनी बोल लो, उन्होंने जो भी ट्रांजैक्शन करते हैं, जर्नल, सबसे पहले कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो सबसे पहले ट्रांजैक्शन में क्या होता है उनका जर्नल। क्या अब उनके लिए जर्नल एंट्रीज अलग होती हैं कि रूल सेम होते हैं? तो सबसे पहले मैं कहूंगा कंपनीज अकाउंट है, अगर उसके रूल्स ऑफ अकाउंट्स होंगे, रूल्स ऑफ अकाउंट्स क्या वो सेम रहेंगे कि सेम नहीं रहेंगे? वो सेम रहेंगे बिल्कुल। रूल्स ऑफ अकाउंट्स है, कोई भी मेथड्स हैं, सबको सेम रहेंगे। टर्म्स वो भी डेटर्स बोलेंगे, हम भी डेटर्स बोलते हैं उनको, मतलब कुछ भी चीजें आएंगी सब कुछ रहने वाला है सेम, लेकिन अब क्या बढ़ने वाली है, फॉर्मेलिटीज आपकी ज्यादा बढ़ने वाली हैं। फॉर्मेलिटीज बढ़ने वाली हैं यानी कि थोड़ी सी फॉर्मेट अलग होने वाले हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ रूल्स ऑफ अकाउंट सेम है, लेकिन अगर मैं कहूँ पी एंड एल अकाउंट या फिर Balance Sheet, इनके जो फॉर्मेट हैं वो डिफरेंट है।
ठीक है, नोट डाउन करो इसको जल्दी से। ऊपर लिख लिया आप लोगों ने, volume one part B book.
सिलेबस भी लिखना
नहीं नहीं, ये मत लिखना, +1 +2 वाले ये चीज मत लिखना, ये लिख लो volume one part B book, chapter का नेम लिख लो। चैप्टर का नेम आपके पास है, मैं अच्छा चैप्टर का नेम लिखवाना भूल गया। चैप्टर का नेम था financial statement of companies, financial statement of companies, financial statement of companies लिख लिया। उसके बाद आप लिखो ये, अब जैसे कंपनी अकाउंट शुरू हो रहा है, रूल्स ऑफ अकाउंट्स क्या रहने वाले हैं आपके पास? रूल्स ऑफ अकाउंट समझते हो कौन से?
Zero nominal personal
पर्सनल, रियल और नॉमिनल, उसको बोलते थे गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंट्स, तो वो आपके सेम रहने वाले हैं। पी एंड एल अकाउंट हो गया, बैलेंस शीट हो गया, ये आपके पास डिफरेंट फॉर्मेट में आने वाले हैं यहाँ पे। फर्स्ट वाली बुक भी कोई लेके आए है? और ये कंपनी अकाउंट जो है, ये वाली जो बुक है volume one part B book, ये आपके पास आने वाली है ट्वेल्व मार्क्स की। मतलब इसमें कितने भी चैप्टर्स हैं वो ट्वेल्व मार्क्स के होंगे। मैं आपको एक बार के लिए बता देता हूँ कितने चैप्टर्स हैं यहाँ पे।
सेवन फोर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा।
हाँ एक सेकेंड, ट्वेल्व मार्क्स, ट्वेंटी मार्क्स हैं, ट्वेंटी मार्क्स के लिए आने वाले हैं। अच्छा कैश फ्लो है ना यहाँ पे, हाँ ठीक है,
वेरी टैली बुक
दिखाना, पहले क्यों नहीं थी? ट्वेंटी मार्क्स के रहने वाली है ये बुक आपकी।
टैली बुक
मतलब ये जो भी लिखवाया हुआ है सामने देखो, वॉल्यूम वन पार्ट बी वाली बुक, ये वाली बुक ट्वेंटी मार्क्स की आने वाली है। फिर जो एक दूसरी बुक होगी वो भी ट्वेंटी मार्क्स की होगी, और जो हमारी पहली बुक थी वो फोर्टी मार्क्स की थी, यानी कि फोर्टी मार्क्स वाली ये वाली बुक थी आपकी।
ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स की आपकी ये वाली बुक है, कौन सी है? पार्ट बी वाली। और जो बाकी एक रह गई ब्राउन वाली, ये भी दिखाई दो, कैमरे के सामने ये भी दिखा देते हैं हम। बाकी ये जो रिमेनिंग बुक है ये आपके पास आने वाली है ट्वेंटी मार्क्स की।
इसके चालीस नंबर के मतलब
हाँ नहीं नहीं, अभी उसमें से हमने किया कितने का है? हमने तो अभी उसमें से पच्चीस नंबर का किया है। पहला चैप्टर रहता है एनपीओ रहता है दस नंबर का, पंद्रह नंबर का तो पेंडिंग ही है, तो बाकी हम उसको क्लासेस लगवा देंगे लैपटॉप पे।
ठीक है।
चलो जी ठीक है, ये समझ में आ गया अब आपको। अब मुझे दे दो ये वाली बुक। करने के वाले हैं अब हम Balance Sheet बनाने वाले हैं। दो दिन लग जाएंगे इस चैप्टर की Balance Sheet बनाने में और उसको याद करने में। जी हाँ सही सुना आप लोगों ने, कितने दिन? दो दिन।
चौबीस चौबीस घंटे की दो घंटे सिर्फ।
हाँ दो घंटे, I mean to से, इतना मत डराओ, बाकी चौबीस चौबीस घंटे में तो पूरा सिलेबस हो जाता होता है। तो हम करने क्या वाले हैं, जैसे चैप्टर का नेम था फाइनेंशियल स्टेटमेंट ना, हेडिंग बनाओ जल्दी से, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, सेंटर में कॉपी के मिडल पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट पांच चीज़ों को ना मिला के बनी होती है, तो हम ऐसे पांच चीज़ों का फॉर्मेट बनाएंगे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सबसे पहले होती है नंबर वन पे Balance Sheet. ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट है। आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नाम पहले भी कभी ना कभी सुन रखा होगा। कब सुना था? +1 में था ना एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला चैप्टर जिसमें trading and P and L account बनते थे और Balance Sheet. तो जो प्रोप्राइटर की थी ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो आपने +1 में किया था, प्रोप्राइटर की फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसके दो ही पार्ट होते थे, P and L account, second Balance Sheet. Companies हैं तो बड़े लेवल पे काम कर रही है तो इनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का लेवल भी बड़ा हो जाएगा। पहले में Balance Sheet, सेकंड में आपके पास है P and L account, profit and loss account. Third पे आपके पास आएगा कैश फ्लो स्टेटमेंट। ये अब आपके लिए नई चीज आ रही है, थर्ड, फोर्थ और fifth point, cash flow statement. इसका एक सेपरेट चैप्टर है, मेरा सेकंड मोस्ट फेवरेट चैप्टर आपकी +2 का, पहला डिसोल्यूशन और दूसरा कैश फ्लो। इसका एक सेपरेट चैप्टर है जो दो तीन चैप्टर्स के बाद आएगा। फोर्थ आपके पास है changes in equity, changes in equity. अब आप सोच लो कि आप लोगों का होने वाला है विकास। विकास समझते हो ना, ग्रोथ होने वाली है अब आप लोगों की। जब तक आप पार्टनरशिप या प्रोप्राइटरशिप कर रहे थे ना, तब प्रैक्टिकल नॉलेज देना मेरे लिए बड़ा मुश्किल था। प्रैक्टिकल नॉलेज यानी कि मेरे को एग्जाम्पल लेनी बड़ी मुश्किल होती थी। अब आप कंपनी अकाउंट्स कर रहे हो ना, तो आपको मतलब वो चीज़ें समझ आएंगी जो आप टीवी में या फ़ोन पे देखते हो या कभी सुनते हो कि रिलायंस ने इतने शेयर्स निकाले या रिलायंस या किसी कंपनी के ऊपर इतनी पेनल्टी लग गई, उसके ऊपर इतने केसेस लग गए, तो अब वो सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। अब आपकी ग्रोथ होने वाली है आने वाले एक महीने के लिए।
ठीक है, चेंजेस इन इक्विटी। और फिफ्थ आएगा नोट्स टू अकाउंट्स। एक सेकंड रुको, नोट्स टू अकाउंट्स को ना एक्सप्लेनेटरी नोट्स लिखो, एक्सप्लेनेटरी नोट्स, इसी का सेकंड नेम होता है वैसे नोट्स टू अकाउंट्स। अगर आपको कभी भी कोई बोल दे तो ये दोनों चीजें सेम होती हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पांच पार्ट पहले अपन याद करेंगे, क्या पांच पार्ट्स होते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के, किसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं ये हम, पार्टनरशिप की या कंपनी की? कंपनी की। तो कंपनी की ना फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये हमें याद रखना पड़ेगा, याद रह जाएंगे चुटकी में। सबसे पहले Balance Sheet बनती है, एक पी एंड एल अकाउंट बनता है, उसके अलावा बनती है एक सेपरेट चीज cash flow statement. Cash flow statement अगर मैं कहूँ ना ये क्या चीज होती है, +1 में एक चैप्टर किया था आपने कैश बुक, तो बस ये वो चीज है, आप ये लगा के चल सकते हो, सिमिलर टाइप की चीज है। तो ये क्या है, लाइक कैश बुक, लिख लो इसको। तो कैश फ्लो स्टेटमेंट क्या होती है, लाइक अ कैश बुक। यहां पे मुझे प्रॉफिट या लॉस नहीं कैलकुलेट करना होता, यहां पे मुझे कैलकुलेट करना होता है कि पूरे एक साल में मेरे पास कितना कैश आया, कितना कैश गया। कैश बुक में भी आप यही करते थे, डबल कॉलम कैश बुक बनती होती थी +1 में। सर हमें याद नहीं है, वो तो मुझे पता है, सबसे नालायक कौन, +2 वाले। तो हमारे पास एक बुक बनती थी cash book, double column cash book, जिसके डेबिट साइड पे कैश आना, जिसके क्रेडिट साइड पे कैश जाना, बस ये दो ट्रांजैक्शन ही होती थी, पैसा आना पैसा जाना। तो यहाँ पे बनती है कैश फ्लो स्टेटमेंट, बस थोड़े से तरीके अलग हैं। पी एंड एल अकाउंट क्या होता है पता है आप लोगों को, कोई बता सकता है पी एंड एल अकाउंट क्या होता है? पी एंड एल अकाउंट में हम क्या करते हैं, कैलकुलेट प्रॉफिट या लॉस। क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं हम प्रॉफिट या लॉस, इसलिए उस अकाउंट को बोला जाता है प्रॉफिट या लॉस अकाउंट। चौथी चीज आपके पास आ रही है fourth, changes in equity. Equity का मतलब होता है नेटवर्थ। याद करो नेटवर्थ वाले दिन कब नेटवर्थ वाले टॉपिक्स आप लोगों ने किए थे, गुडविल वाले चैप्टर में किए थे ना। गुडविल वाले चैप्टर में नेटवर्थ जब आप करते थे, सारी कैपिटल को या सारे रिजर्व्स को ऐड कर देते थे, या फिर सभी एसेट्स में से सभी लाइबिलिटीज को माइनस कर देते थे, जिसको आप कैपिटल एम्प्लॉयड भी बोलते हो। कैपिटल एम्प्लॉयड या नेटवर्थ हम गुडविल वाले चैप्टर में कर चुके थे। यानी कि चेंजेस इन इक्विटी का मतलब होता है मालिकों का पैसा, कैपिटल। दो तरह के मालिकों के पैसे होते हैं, सोच के देखो। एक तो मेरा पैसा वो होता है जो मैंने बिजनेस में कैपिटल लगाई हुई है, उस कैपिटल से अगर मैंने कोई और पैसा कमा लिया, लंगर बांट दूंगा कि अपने पास ही रखूंगा? मैंने बिजनेस में लगाए टोटल 10 लाख रुपए, ठीक है, 2 लाख रुपए मैंने एक साल में कमा लिए, तो बताओ मेरी टोटल कैपिटल कितनी हो गई?
मैंने बिजनेस में लगाए दस लाख रुपए और दस लाख रुपए से मैंने दो लाख रुपए फर्दर कमा लिए, मतलब दस लाख की चीज खरीदी, बारह लाख की बेच दी, तो मेरे पास टोटल कैपिटल कितनी हो गई? बारह लाख, जिसमें से दस लाख मेरी कैपिटल है, दो लाख रुपए मेरा प्रॉफिट है। तो इन दोनों को अगर मैं टोटल कर देता हूं तो उसको बोलते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड, या फिर उसको बोलते हैं इक्विटी। क्या बोलते हैं उसको? कैपिटल एम्प्लॉयड या फिर इक्विटी या फिर नेटवर्थ। ये तीन वर्ड किसको याद हो गए? कैपिटल एम्प्लॉयड, नेटवर्थ या इक्विटी। कैपिटल एम्प्लॉयड, नेटवर्थ या इक्विटी, ये किस चीज को मिला के बना होता है? हमारा कैपिटल प्लस हमारा प्रॉफिट्स को। तो ये सब मैंने अगर अपना टोटल कर लिया बारह लाख, अगले साल मैंने फिर से बारह लाख बिजनेस में लगाए, मैंने तीन लाख और कमा लिए, तो मेरे पास टोटल पैसा कितना हो गया? पंद्रह लाख। पहले मैंने दस लाख रुपए लगाए, मैंने दो लाख कमा लिए, तो टोटल मेरे पास हो गया नेटवर्थ बारह लाख की। बारह लाख में मैंने फिर से इन्वेस्ट कर दिए, तीन लाख और कमा दिए, तो twelve plus three fifteen lakh हो गए। तो मेरे पास पहले साल थे बारह लाख, समझ लो दूसरे साल थे पंद्रह लाख, तो मेरी कितनी चेंजेस हुई? तीन लाख की। उसको बोलते हैं चेंजेस इन इक्विटी, यानी कि आपके पैसों में कितने की बढ़ोतरी हुई। अगर प्रॉफिट हो गया तो पैसा बढ़ गया, लॉस हो गया तो पैसा कम हो गया। टेक्निकली तो कुछ भी नहीं है, नाम ही टेक्निकल है, changes in equity. Changes in equity का मतलब पिछले साल मेरे पास कितना पैसा था, स्टार्टिंग में अगर मैं बात करता हूं मेरे पास स्टार्टिंग में था दस लाख, अगले साल तक मेरे पास हो गया बारह लाख। बताओ कितना चेंज हुआ? दो लाख का, प्लस के माइनस? दो लाख का प्लस चेंज हुआ है, माइनस नहीं। दस से बारह बढ़ गए तो प्लस के दो हुए कि माइनस दो हुए हैं? उसके बाद बारह से हो गया पंद्रह, पिछला साल मेरे पास था बारह लाख का, अब हो गया पंद्रह, अब कितने की चेंजेस हुई?
प्लस
प्लस तीन लाख की। इसको बोलते हैं चेंजेस इन इक्विटी।
एक माइनस का भी कर दो साथ में।
अगले साल मैंने फिर से बिजनेस कमाया, मैंने कमाई नौ लाख रुपए, मतलब मेरे पास नौ लाख रुपए बच गए, तो मैंने माइनस छह कमाया। दो साल जितना मर्जी कमा लो, डूबते क्या हैं? ज्यादा ही डूबते हैं। ऐसे ही आप टेंथ तक जितना मर्जी पढ़ लो, टेंथ तक पास हो जाओ, इलेवेंथ में अगर आप फेल हो गए तो पूरी जिंदगी मम्मी पापा ने कहना तू फेल हुआ है एक बार, ये नहीं कहेंगे कि दस बार पास हुआ है, है ना। नेगेटिविटी अट्रैक्ट्स जल्दी जल्दी। उसके बाद है एक्सप्लेनेटरी नोट्स। एक्सप्लेनेटरी नोट्स का मतलब होता है डिटेल लिखनी, जो भी आप बैलेंस शीट या पी एंड एल अकाउंट बनाते हो ना, जैसे कि अगर मैं कहता हूं बैलेंस शीट में मेरे पास चार जनों की कैपिटल है, तो उस चार जनों की कैपिटल को यहाँ पे एक्सप्लेनेटरी नोट्स में बैलेंस शीट के नीचे उसकी डिटेल वर्किंग नोट बना लेते हो, वो वर्किंग नोट्स होते हैं, उसको बोलते हैं एक्सप्लेनेटरी नोट्स, और कुछ नहीं। तो कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पांच पार्ट जल्दी से याद करेंगे। पहला बैलेंस शीट, दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तीसरा cash flow statement, fourth changes in equity, fifth explanatory notes.
Balance sheet,
एक बार फिर से बोलो, फर्स्ट क्या है? Balance sheet, second profit and loss account, third cash flow statement, third क्या है?
cash changes in equity,
Cash third cash flow statement, fourth क्या है?
cash flow statement,
Changes in equity, fifth explanatory note.
explanatory
Second क्या था?
Profit and loss, changes in equity, balance sheet, profit and loss, explanatory notes, Cash flow.
फोर्थ क्या था? फर्स्ट क्या था? सेकंड क्या था? फिफ्थ क्या था? Third cash flow statement, second
Profit profit and loss
एक बार उल्टे बोलेंगे, हम पैदा ही उल्टे हुए थे। पांचवा एक्सप्लेनेटरी नोट्स, चौथा, तीसरा cash flow, second balance sheet नहीं था, पहला, ठीक है।
Changes in equity, cash profit and loss, नहीं, balance sheet,
स्टार्टिंग से थर्ड कौन सा था?
changes in equity, पीछे से नहीं,
स्टार्टिंग से थर्ड, लास्ट से थर्ड कौन सा था?
कैश फ्लो
वेरी गुड। अब हम क्या करने वाले हैं? अब हम करने वाले हैं चीज बैलेंस शीट का फॉर्मेट। कम से कम पांच पेजेस की बैलेंस शीट होगी, कम से कम। पहले मैं फॉर्मेट बना रहा हूं।
पेपर में एक ही क्वेश्चन आएगा क्या?
हाँ हाँ हाँ, पेपर में एक ही क्वेश्चन आएगा बीस नंबर का।
नहीं, पूरा अस्सी मार्क्स का।
अच्छा चलो कोई बात नहीं,
इतनी देर लग जाएगी इसको तो फिर।
देर क्यों लगनी है। Format of balance sheet of company, format of balance sheet of company start कैसे किया जाता है?
ऐसे में बनाया, ऐसे में ही।
नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ वर्टिकल। मैं आपको फॉर्मेट बना देता हूँ, फिर आप लिख लेना, एक बार लिख लो, पहले एक बार देख लो फॉर्मेट क्या है, ठीक है। बैलेंस शीट इसको लिखते हैं as at, balance sheet as at thirty first March. Journal का फॉर्मेट याद है क्या होता था?
हम्म, ledger folio debit credit, particular ledger folio debit credit,
<coughs> हम्म, पर्टिकुलर्स, ये लो जी पर्टिकुलर्स बन गया जी। और क्या होता था?
ledger folio
ये लो जी लेजर फोलियो बन गया। और क्या होता था?
debit credit.
बस फॉर्मेट ऐसे याद रखना है अपन ने, इतना बर्डन नहीं लेना, बस नाम चेंज कर देंगे। अब अब हम बड़े हो गए हैं। क्यों बड़े हो गए हैं? कंपनी में पहुंच गए। पहले आप करते पार्टनरशिप, छुटकी मुटकी दुकानें, अब हम पहुंचे हैं कंपनी में सीधा ही। पर्टिकुलर की जगह हम क्या लिखेंगे?
बना तो अकाउंट ही रहा
बना तो अकाउंट्स ही रहे हैं, बस यही तो हौसला चाहिए। All is well, all is well. इधर क्या लिखते थे आप लोग?
पर्टिकुलर
ये लो जी, अब आपकी बात मैं कैसे टाल सकता हूँ? आपने बोला पर्टिकुलर, मैंने बोला पर्टिकुलर, ओके। यहाँ पे क्या लिखते थे?
जर्नल फोलियो।
जर्नल फोलियो। यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करेंगे, नोट नंबर।
अब मत डालना।
क्या लिखेंगे? नोट नंबर। यहाँ के, यहाँ पे क्या लिखते थे? डेबिट और अमाउंट लिखते थे ना यहाँ पे। यहाँ पे भी आप रुपीज ही लिखेंगे, लेकिन रुपीज कौन से लिखेंगे? 2019 की। यहाँ पे भी रुपीज लिखेंगे, लेकिन पिछले साल की 2018 की, यानी कि करंट ईयर प्रीवियस ईयर। इसको क्या बोलते हैं? करंट ईयर, इसको बोल देंगे प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर पीछे ही होता है ना, देखो 2018 लिखा है मैंने, ये आपका फॉर्मेट है।
नोट नंबर भी होता था ना पहले +1 में, किसी में।
नहीं, इनवॉइस नंबर वो उस चैप्टर में होता था सब्सिडरी बुक्स में, अदरवाइज जर्नल जे एफ या एल एफ होता था।
कैश बुक में
फॉर्मेट समझ में आ गया अब आपको? कुछ भी नहीं है फॉर्मेट में, तो ये है आपके पास particular note number, amount, amount पहले अमाउंट 2019 की आ जाएगी, फिर 2018 की। आप करंट ईयर फाइनेंशियल ईयर मत लिखो, प्रीवियस ईयर। इसको कम से कम 3 पेजेस तक तो खींच जाओ बिना किसी टेंशन के, चलती रहेगी ये घड़ी। बना लो, बड़ा मजा आने वाला है। कल परसों तक तो टिप्स पे हो जाएगी, 5 पेजों की Balance Sheet देख लेना।
नहीं, ये वैसे पाँच बजे लगी कि हर क्वेश्चन में इतना लिखनी है?
नहीं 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 नहीं, टोटल 5 पेजेस की है आपके पास, तो कोई 3-4 आइटम आएँगी आधे आधे पेजेस की मैक्सिमम, आ कोई भी आइटम सकती हैं। और सबसे बड़ी चीज है इस क्वेश्चन में ना आइटम्स वो देंगे
पाँच पेज ही नहीं बनाए।
नहीं, नहीं अभी 2 या 3 पेजेस की बना लो बस। नोट नंबर को बिल्कुल छोटा ही बनाना, जैसे जे एफ एल एफ बनाते होते थे। काम कुछ नहीं आना, काम अभी आना है सिर्फ आपके पास पर्टिकुलर बस, बाकी तो हमने क्रॉस क्रॉस अमाउंट ही भरनी है। करें जी शुरू?
नहीं नहीं अभी तो।
बस 3 पेजेस की बना लेना, बहुत है, उसके बाद देख लेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो। अदिति बस 3 पेजेस बहुत हैं।
सर मैंने अभी दो बनाए।
अच्छा मुझे लगा 5-6 बना ही लिए। एक बार दिल पे हाथ रख के बोलो all is well, all is well. 5 pages हैं Balance Sheet के शुरू होने वाले हैं आपके, डरने की बात नहीं है। बस मेरे को ऊपर की 2 लाइनें चाहिए थी, वो मैं क्या, अ, छुड़वाना भूल गया। आप ना सबसे टॉप पे लिख लेना, ठीक है, जहाँ पे भी जो भी आपका पेज चल रहा है, पहले पेज पे लिख लो चाहे सेकंड पेज पे लिख लो, सबसे टॉप पे। होने क्या वाला है यहाँ पे ना आपके पास क्या होती हैं, मैं बीच में लिख रहा हूँ, आप बीच में मत लिख लेना, मैं तो इरेज कर दूँगा, ठीक है। अभी सिर्फ आप लोग देख लेना, बाद में लिखना। सबसे पहले ना इस Balance Sheet में होते हैं मेजर हेड्स। मेजर हेड्स आप ये कह सकते हो आपका गली मोहल्ला, आपकी गली है ये, है ना। गली में क्या होता है हमारा घर, उसको आप बोलते हैं सब हेड। मेजर हेड, फिर क्या होते हैं सब हेड।
फिर घर है, घर के अंदर क्या होते हैं? कमरे, जहाँ पे हमने अल्टीमेटली सोना होता है। ये थोड़ी है गेट खोलेंगे बरामदे में सो जाएंगे, है ना। पहले होती है गली, गली यानी मेजर हेड, फिर सब हेड यानी उसमें हमारा घर, घर के अंदर हमारा कमरा, तो उसको बोलते हैं आइटम्स। ये चीजें होती हैं। अब क्वेश्चन क्या होता है, सुनो मेरी बात, आइटम्स जैसे अगर मैं कहता हूं क्रेडिटर्स है ना, क्रेडिटर जो है एक आपकी आइटम होती है। क्रेडिटर्स क्या होती है आपकी एक आइटम को बोलते हैं क्रेडिटर्स। मतलब कोई भी जो आपने चीजें सीखी हुई थी ना बैलेंस शीट में, जो भी लिखते थे पी एंड एल अकाउंट में कुछ भी लिखते थे, rent, interest, capital, net profit, debtors, plant machinery, ये सारी चीजें जो भी बैलेंस शीट और पी एंड एल अकाउंट में लिखते थे उसको क्या बोला जाता है, आइटम्स। अब इस आइटम्स के ना आगे मेजर हेड या सब हेड होते हैं। अभी आइटम का सब हेड होता है एक शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज, अभी आप लोगों ने लिखना नहीं है शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज, और शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज का मेजर हेड होता है लाइबिलिटीज। ऐसे रहने वाला है। आपके पास जो पेपर में क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर का, वो ना आपको कोई छह या सात आइटम देंगे, आठ आइटम्स आ जाती हैं। वो कहते हैं इन आठ आइटम्स के ना मेजर हेड और सब हेड बताओ। जिसको तो आते होते हैं उसके चार नंबर फ्री के होते हैं। आठ में से आप ये मान लो छह आइटम्स बहुत आसान होती हैं, दो आइटम्स कंफ्यूजिंग होती हैं। तो आप ये मान लो आधे आधे नंबर की आती है। अगर आठ आइटम्स आ जाती हैं तो चार नंबर की, तो बच्चे बड़ा खुश होते हैं इस चैप्टर को लेके अगर आइटम्स वाला क्वेश्चन आ जाए तो। तो ऐसे ही डेटर्स होंगे। अब देखो होता क्या, क्रेडिटर लाइबिलिटीज होती है ना, हमें पता है क्रेडिटर को पैसा देना है, जब हमने किसी को भी पैसा देना है दैट इज आवर लाइबिलिटी। अब मेरे को देखना है ये लाइबिलिटी शॉर्ट वाली है कि लॉन्ग वाली। शॉर्ट और लॉन्ग का मतलब होता है एक साल, कि मुझे पैसा एक साल से कम देने है कि एक साल के बाद। योगेश मुझे कहता मैंने आपको फीस देनी है एक साल के बाद दूंगा। मैंने कहा यार बाकी बच्चे तो एक महीने बाद देते हैं, आप एक साल के बाद दोगे। तो जो फीस मुझे एक महीने से पहले, जो पैसों की रिकवरी मुझे एक महीने से, एक साल से, एक साल बारह महीने, एक साल से पहले पहले हो जाती है, उसको बोलते हैं शॉर्ट लाइबिलिटीज, या फिर बोलते हैं करंट लाइबिलिटीज। क्या बोलते हैं, शॉर्ट या करंट। योगेश मुझे पैसे देगा डेढ़ साल के बाद, आप लोग मुझे पैसे देते हो हर महीने, यानी कि एक साल से पहले, तो जो आप लोग मुझे पैसे दे रहे हो उसको बोलेंगे शॉर्ट लाइबिलिटीज, और जो एक साल के बाद मुझे मिलने वाले हैं वो लॉन्ग। तो ऐसे पहले सबसे पहले मेरे को देखना है कि कोई चीज लाइबिलिटी है कि नहीं, फिर देखना है वो शॉर्ट है कि लॉन्ग है। शॉर्ट किसको बोलेंगे, बारह महीनों से कम वाले को, लॉन्ग बोलेंगे बारह महीने से ज्यादा वाले को। फिर उसके बाद देखना है मेरे को उस आइटम का नेम। फिर सबसे पहले, हाँ मतलब मैं वैसे अभी सीरियल वाइज सिखा रहा था, क्वेश्चन जो पेपर में आएगा वो आपके पास आइटम्स आएंगी और आइटम्स के आपको मेजर हेड और सब हेड बताने होते हैं।
पहले नेम नहीं देखेंगे।
क्या ये मुश्किल होता है? बड़ा आसान होता है। आपके लिए चीज नई है, दो दिन बैलेंस शीट में लग जाएंगे, फिर पी एंड एल अकाउंट का भी नया फॉर्मेट है, लेकिन आइटम्स बड़ी आसान होती हैं। इस चैप्टर के बाद बच्चे कहते हैं इस चैप्टर में से तो ज्यादा से ज्यादा आए, लेकिन तब हमारा दुर्भाग्य होता है कि आना चार नंबर का ही होता है। ठीक है, तो आप लोगों ने सिर्फ इतना लिखना है टॉप पे कि इस चैप्टर में हमारे पास किसी भी आइटम का कैसे फॉर्मेट चलता है, ये मेजर हेड, सब हेड और आइटम्स।
आप चाहो तो मेजर हेड को एरो इस तरफ डाल देना, ऐसे मेजर हेड, यहाँ पे सब हेड डाल दो, किसी भी तरीके से। सबसे पहले होता है ऊपर मेजर हेड, मेजर हेड के बाद एरो घुमा दो सब हेड, सब हेड के बाद एरो घुमा दो items, major heads, sub heads, items. अब मैं शुरू करने वाला हूं Balance Sheet. बोलो गणपति भगवान जी की जय। चलो जी, शुरू होने वाला है। पांच बज के उनतालीस मिनट और चालीस सेकंड पे दस आठ अक्टूबर को हमारा शुरू हो रहा है। तो सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट ऐसे डाल देते होते हैं जिसको बोलते हैं इक्विटी एंड लाइबिलिटी। ये ना मेजर हेड है ना सब हेड है, इसको बोलते हैं साइड, जैसे लाइबिलिटी साइड, एसेट साइड, तो ये साइड्स हैं। वैसे तो हम लिखते थे लाइबिलिटीज लिखते थे ना, वैसे Balance Sheet वैसे हम कैसे बनाते थे, मैं आपको साथ साथ लेता चलता चला जाता हूँ, वरना आप कहोगे ये क्या ही चल रहा है। सर ऐसे दिन गए जब आपकी सिंपल Balance Sheet बनती थी, यहाँ पे डालते थे लाइबिलिटीज, यहाँ पे अमाउंट्स, गए वो दिन। तो अब ये लाइबिलिटीज का नाम होता है, कंपनी है ना, फॉर्मेलिटीज बढ़ गई, तो कंपनी का नाम है liability, equity and liabilities, equity and liabilities. ये होगी आपकी पहली लाइबिलिटी वाली साइड। अब आ रहा है आपके पास पहला मेजर हेड। याद रखना कुछ जो पॉइंट्स नंबर डालोगे ना वो अलग-अलग तरीके से डालना। मैंने इसको ऐसे वन डाल दिया, मैं डाल रहा हूँ मेजर हेड को नंबर वन और इसको मैं बॉक्स में डाल दूंगा मेजर हेड को।
लाइन लूइन तो नहीं छोड़नी, बस ऐसे लिख के चलना।
बस अंडरलाइन जरूर करते चले जाना, एक एक लाइन छोड़नी है तो छोड़ देना। फर्स्ट मेजर हेड आपके पास होता है share holder fund, share holder fund, ये फर्स्ट मेजर हेड है, ठीक है। इसके साइड पे आप पेंसिल ले लो या कुछ भी लिख लेना, ये है आपका मेजर हेड।
पेन से नहीं लिख सकती।
हाँ हाँ लिखो लिखो, बढ़िया है, पेन से लिखते चले जाओ, मेरा तो टाइम ही बचता है उससे। अब उसके बाद क्या आएगा, मेजर हेड के बाद क्या आता था, सब हेड, तो उसके बाद सब हेड आने वाला है point number A, share capital. Sub head के बाद क्या आएगा, आइटम्स। यानी कि सबसे पहले साइड्स आती हैं, एसेट साइड है कि लाइबिलिटी साइड है, तो ये वाली साइड चल रही है। अगर आप पुरानी Balance Sheet की बात करें, लाइबिलिटी साइड, यहाँ पे लाइबिलिटीज को सिर्फ लाइबिलिटीज नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, ठीक है। मेरे को बताओ यहाँ पे लाइबिलिटीज में क्या क्या चीजें आती थी। लाइबिलिटीज में सबसे पहले कैपिटल आती थी ना, कैपिटल ए की, बी की, सी की, यही लिखते थे। उसके बाद आप जनरल रिजर्व भी लिखते थे ना, जनरल रिजर्व या फिर P and L account,
क्या लिखा?
और उसके बाद आते थे आपके पास क्रेडिटर्स या बैंक लोन वगैरह।
प्रोविडेंट फंड
ठीक है, ये सब चीजें लिखते थे ना। तो देखो यहाँ पे जो कैपिटल होती है ना, ये वाली कैपिटल, पार्टनर्स की कैपिटल, इस चैप्टर में उसको बोल दिया जाता है शेयर कैपिटल। है वो भी कैपिटल है, वहाँ पे तीन या चार पार्टनर्स होते थे, यहाँ पे 400-500 पार्टनर्स होते हैं, 4000 भी हो सकते हैं। रिलायंस वालों के 8 लाख पार्टनर्स हैं, 8 लाख भी मैंने तुक्के से बोल दिया, मे भी हो सकता है 8 करोड़ हो पार्टनर्स, मतलब कि हाँ यस, जितने पार्टनर्स होंगे उतने में प्रॉफिट बटेगा।
पार्टनर्स मतलब क्या? प्रॉफिट आठ लाख।
हो सकता है किसी को 50 पैसे है, मेरे पापा एक कंपनी के पार्टनर हैं, Indian Overseas Bank Patiala bus stand पे है, तो वो बैंक भी एक तरह से ना एक कंपनी होता है। तो हमने उस कंपनी के ना 10,000 रुपए के शेयर्स खरीद रखे हैं, आप 10 रुपए के खरीद लो। तो मैं उस कम, वो कंपनी है करोड़ों की अरबों की, लेकिन मैं उसमें मालिक हूं सिर्फ 10,000 रुपए के जितना। तो अगर उस कंपनी के टोटल 10 लाख मालिक हैं तो मैं वन ऑफ द 10 लाख मालिक हूं। हर साल 31 मार्च के बाद प्रॉफिट बढ़ता है, हमारे हिस्से में आता है 70 रुपए, कभी 80 रुपए, कभी 90 रुपए। जिसने जितनी कैपिटल लगाई होगी उसके प्रोपोर्शनेट में उसको पैसा आएगा।
मालिक तो अंबानी है रिलायंस का।
सिर्फ अंबानी नहीं है, अंबानी इज अ चेयरमैन। सीखो, सिखाऊंगा, सारी चीजें सिखाऊंगा। यही वाले मैंने आपको कहा था ना थोड़ी देर पहले, आपकी जनरल नॉलेज में ग्रोथ होने वाली है, आपके डाउट्स निकलने वाले हैं। अंबानी इज मालिक, लेकिन वो 80-90% का मालिक है, बाकी 10% 20% पैसा लगाया हुआ है हम जैसे लोगों ने।
बाकी दस परसेंट आठ लाख लोग आठ लाख।
8 करोड़ बोलो आप, 8 करोड़ किसी ने, क्योंकि देखो आपकी प्रोग्रेस वो मैटर करते हैं ना।
आठ करोड़।
अब रिलायंस कंपनी की टर्नओवर जो है 32 लाख करोड़ है, जीरो भी नहीं डाल पाएंगे आप। उनका प्रॉफिट होता है 4 लाख करोड़। आखिरी मैंने 4 साल पहले पता किया था, आखिरी जो मैंने उनकी रिलायंस की वो देखी थी ना, 4 साल पहले आठ, चार लाख करोड़ उनका प्रॉफिट था, नेट प्रॉफिट 4 लाख करोड़। कल जीरो डाल के आना, मैं मान जाऊंगा।
डालेंगे मैं तो गिरी
हाँ, अब 4 लाख करोड़ रुपए प्रॉफिट है, जिसने उसमें जितना जितना कैपिटल लगा रखा है, कैपिटल पता है क्या होती है? Profit sharing ratio. Profit sharing ratio को कैसे बांटते थे? Four is to three is to two. Revaluation का प्रॉफिट आता था, कैसे बांटते थे? इंटू फोर बाई आठ, इंटू टू बाई आठ, इंटू वन बाई एट, कुछ भी करते थे। तो ऐसे ही जिसने जितनी कैपिटल लगाई हुई है वो उसकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बन जाती है। यहाँ पे इक्वल नहीं चल सकती, वरना कहेगा रिलायंस और अपने में फर्क ही क्या है। रिलायंस ने लगाया, मु-, मुकेश अंबानी जी ने लगाए 10 लाख करोड़ रुपए, अपा ने लगाए ह्यूज 10,000 रुपए। भाई प्रॉफिट कमाया ना जो अपन ने 2 करोड़, 1 करोड़ तेरा, 1 करोड़ मेरा, ऐसा होने लग गया तो बस। तो वहां पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या चलती है? कैपिटल की रेशियो में। थोड़ी सी चीज समझ में आई? अब धीरे धीरे आपको सिखाऊंगा कि सिर्फ मुकेश अंबानी रिलायंस का सिर्फ मालिक नहीं है, वो चेयरमैन है लेकिन असली मालिक है, चेयरमैन है, लेकिन उसके अलावा बड़े सारे और मालिक हैं। आपको मैं कल, मेरे को याद करवाना, कल मैं आपको बैलेंस शीट इसी में दिखाऊंगा रिलायंस की, क्योंकि अभी नहीं दिखा सकता वरना आपको समझ नहीं आएगी। एक बार हम बैलेंस शीट बना लेंगे तो। तो ये होती है कैपिटल, जो पार्टनर्स, पार्टनर्स क्या बोलते थे इसको, सिर्फ कैपिटल, यहाँ पे आप अमाउंट लिख देते थे।
हम इस चैप्टर में क्या बोलते हैं इसको? शेयर कैपिटल। चीज समझ में आ गई? शेयर कैपिटल क्या है अपना एक सब हेड। शेयर कैपिटल क्या है हमारा? सब हेड। अब इसके अंदर आने वाली आइटम्स, आइटम्स को देखो मैं क्या कर दिया करूंगा, स्टार डाला करूंगा, स्टार या डॉट कुछ भी लगा लो, हैश लगा लो आप, हैशटैग। सबसे पहले होती है इश्यूड शेयर कैपिटल। ये आपके पास आइटम्स हैं, अमाउंट हमेशा इसी के सामने आती है, मेजर हेड सब हेड के सामने अमाउंट नहीं आती, अमाउंट हमेशा आइटम के सामने आती है। Issued share capital, issued share capital, देखो मैं अमाउंट भर रहा हूं यहाँ पे, करंट ईयर में भी अमाउंट यानी कि क्रॉस क्रॉस लगा रहा हूं, प्रीवियस ईयर में भी। स्टार वाली चीजें क्या है आपकी आइटम्स, तो पहली आइटम आ गई इश्यूड शेयर कैपिटल। मैं स्टार नहीं डालता, मैं डॉट डालता चला जाता हूँ, ठीक है, आप अपने अकॉर्डिंग कर लेना कुछ भी। इश्यूड शेयर कैपिटल के बाद होता है आपके पास इश्यूड शेयर कैपिटल, <coughs> गलत लिख दिया मैंने, पहला फर्स्ट गलत लिख दिया है, आप लोग कट मत करना, उसके ऊपर अगर आपके पास कोई जगह है
ना।
थोड़ा सा फिर एडजस्ट कर लेना आप लोग, या कट करके दोबारा से कर लो, ठीक है। अगर तो इसके ऊपर इश्यूड शेयर कैपिटल के ऊपर एक लाइन है तो उसमें लिख देना, वरना कट करके अलग से लिख देना। सबसे पहले आइटम्स आती है authorised share capital, authorised share capital. उसके बाद होती है ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल होते हैं हमारे दादाजी। ये कौन होते हैं? हमारे दादाजी। बाद में समझाऊंगा कहानियां क्या हैं, ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल को दादाजी की बोलते हैं। ऑथराइज के बाद आता है वही issued share capital, issued share capital. दादाजी के बाद हुए पिताजी, तो दादाजी के बाद कौन आते हैं? पिताजी। आप नोट्स टू अकाउंट्स वाली लाइन में ना घुस जाना, आपके पास थोड़ी साइड पे जगह होगी, वहां लिख लेना पिताजी। पिताजी के बाद आते हैं बेटे। कितने होते हैं आजकल? होते हैं हम दो हमारे दो, तो दो बेटे, एक बेटा लायक एक बेटा नलायक, उसको बोलते हैं सब्सक्राइब्ड।
ये बेटी होगी।
नहीं, इस चैप्टर में नहीं होगी। Subscribed share capital, subscribed share capital, उसके अंदर दो बेटे होते हैं, ठीक है, subscribed and fully paid up, subscribed,
वाइफ तो आई।
हाँ सही बात है, सब्सक्राइब्ड एंड आएगी आएगी आगे आएगी, अब टेंशन मत लो।
नहीं बच्चे पहले।
और subscribed and Fully paid up. ऐसे तो फिर आपने बोला माता जी भी नहीं आई, करनी है तो प्योर टेक्निकल बात करो ना, लॉजिकल, फिर तो माता जी भी नहीं आई थी।
नहीं मुझे जो समझ आया मैं तो बोल रहा
अभी हम सिर्फ बात कर रहे हैं वो दादाजी के, हाँ फिर हम बात करें, इससे आपने क्या सीखा, हम सिर्फ दादाजी के पूर्वजों की बात कर रहे हैं, जो ब्लड रिलेशन चल रहा है अभी सिर्फ।
दादी जी भी नहीं आई। अच्छा अभी नानी वाली साइड आएँगे।
हाँ हाँ अभी नानी मामी वाले आएँगे। Subscribed and fully paid up, ये कौन होते हैं हमारे? <coughs> ये होता है हमारा लायक बेटा, लायक बेटा मतलब अच्छा बच्चा। उसके बाद है subscribed and not fully paid up, subscribed and not fully paid up, ये है हमारा नलायक बेटा, ये यंगर होगा, एक बेटा लायक एक बेटा नलायक। तो ये आपकी शेयर कैपिटल खत्म हुई। शेयर कैपिटल के अंदर हमने तीन आइटम्स लिखी। सबसे पहले ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल, जो जिसको आप बोलते हैं दादाजी, फिर उसके बाद होता है इशूड शेयर कैपिटल, फिर होता है सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल। अब मुझे लगता है टाइम आ गया आपको शेयर कैपिटल समझाने का क्या होता है। अब ध्यान से सुनते चले जाओ। रिलायंस कंपनी शुरू हुई, ठीक है, एक कंपनी शुरू हुई, कंपनी कह रही है जब भी आपको ना कोई नया बिजनेस शुरू करना होता है ना, गवर्नमेंट आपसे पूछती है अकेले काम करना चाहते हो, यानी कि प्रोपराइटर की तरह, दो चार जने पाँच दस जने मिलके काम करना चाहते हो यानी कि पार्टनर्स की तरह, या कंपनी की तरह काम करना चाहते हो। कंपनी में क्या होता है कि आप अपना पैसा तो लगाते ही लगाते हो, साथ में पब्लिक का पैसा भी आप एज अ कैपिटल ले सकते हो। वरना सोच के देखो, योगेश कह रहा है मैं तो खोलूँगा दुकान, मैंने कहा क्या की, कहते मोबाइल की। मैंने कहा ऐसा क्यों? कहता आज के जमाने में ना एक रूल है, किसी को शादी ना हो रही हो, किसी की लड़की ना मिल रही हो, मोबाइल की दुकान खोल के शो कर दो, भाई अपनी तो दुकान है, बाप लड़की देते थे, लो जी शादी कर लो। तो ये बड़ा आसान सा रूल है आजकल मार्केट का। जो बंदा बेरोजगार होता है, वेला होता है, वो मोबाइल की दुकान खोल के शादी करवा लेता है, बाद में फिर से दुकान बिक जाती है। तो योगेश कहता अपन भी खोलेंगे भाई, सुन रखी है बातें, हमको भी शादी करनी है। तो मैंने कहा दुकान खोलो, क्या की, वही मोबाइल की। योगेश ने मोबाइल की दुकान खोली, दुकान रजिस्टर करवा रहे हैं। तो हमें देखना है दुकान जो रजिस्टर करवा रहे हैं अपना पैसा लगाना है कि दो जने मिलके पैसा लगा रहे हैं कि पब्लिक का पैसा भी उठा रहे हैं। योगेश कहता मेरे को तीनों में डिफरेंस सिखाओ। अगर योगेश सिर्फ अपना पैसा लगा रहा है तो उसको बोलते हैं शॉप खोल लेनी अपनी दुकान एज अ प्रोप्राइटर, यानी कि सिंगल ओनर। क्या बोला मैंने? सिंगल ओनर यानी कि प्रोप्राइटर। दूसरा केस, दो जने मिलके दुकान खोल रहे हैं, दोनों आपस में रिश्तेदार नहीं है, कहते हैं आधा पैसा तू लगा आधा पैसा मैं लगाऊँगा, पार्टनरशिप। हमने बोला कि पैसा, पैसों की तो है कमी, दुकान खोलनी है बड़े लेवल पे। भाई साहब को पसंद आई ऐसी वैसी लड़की नहीं पसंद आई, कटरीना कैफ, वो कहती है कंपनी है, कहता खोल लेंगे। कैसे?
लोगों से पैसा ले लेके। तो योगेश ने स्कीम लड़ाई कि मैं कंपनी खोलता हूँ, कंपनी में लोगों से पैसा लेना अलाउड होता है, लेकिन बकायदा आपके ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए पब्लिक को, ठीक है। बहुत सारी चीजें होती हैं, ऐसा नहीं कि अच्छा पैसा लेके भाग गए, भाग भी जाते हैं कई लोग, लेकिन बहुत गवर्नमेंट के रूल्स स्ट्रिक्ट हैं, तो ऐसा नहीं होता। तो अगर आप एक नंबर बात करें तो योगेश ने क्या किया, अपने पूरे RAJPURA से, पटियाला से, CHANDIGARH से बड़े सारे लोग कलेक्ट किए, ठीक है। क्यों? क्योंकि रेपुटेशन बहुत अच्छी थी, लोगों ने कहा अच्छा पैसा लगाना है, कैपिटल, मैंने भी कुछ पैसा लगाया, मैं लोन पे उधार नहीं दे रहा पैसा, मैं कैपिटल। योगेश ने लगाए सौ रुपए का बिजनेस था, योगेश ने खुद लगाए सेवेंटी रुपीज, बाकी थर्टी रुपीज लगाए पब्लिक ने, जिसमें से दस रुपए मैंने लगाए या किसी ने। ये आप ये समझ लो सौ रुपए नहीं है, बहुत अमाउंट होती है। तो योगेश ने हजारों शेयर होल्डर्स, क्या बोला मैंने, हजारों शेयर होल्डर्स इकट्ठा कर लिया जो पैसा लगाएगा, उसको बोलते हैं कंपनी। तो अब मेरे पास क्या था, अब योगेश ने पैसा कितना लगाया, देखो अगर मैं कहूँ बात करूँ, योगेश ने टोटल कैपिटल लगाई पचास लाख रुपए की बिजनेस में, पचास लाख रुपए की कैपिटल की, मेरे को तो बिजनेस में इतना पैसा लगाना है। अब मैं आया, मैंने कहा यार लोगों का पैसा कलेक्ट कर रहे हो, मैंने भी कलेक्ट, मैंने भी पैसा लगाना है आपकी कंपनी में, मेरे को पता है इसकी कंपनी अच्छी चल जाएगी, कल को पैसा मिलेगा, प्रॉफिट, कैपिटल लगाएँगे तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में सब में बटेगा ना, तो मैंने कहा मैंने भी लगाना है। तो आप लोग क्या करते हो, चिप्स का पैकेट लेने जाते हो, समझ लो अगर आप लेज की कंपनी में जाते हो, कंपनी में ही घुस गए, आपने बोला चिप्स दे दो भाई, कितने, ऐसे करो मुट्ठी भर के दे दो, कहते बात समझ में नहीं आई। फिर आपने क्या किया, जिसपे वो कपड़े वाली पोटली नहीं होती, प्रेस कराने जाते हैं, एक ही उसमें पोटली में बीस कपड़े बाँध देते हो। योगेश ने कहा ऐसे करो इस पोटली में सारे चिप्स डाल दो, इतने के लेने हैं, तो भी बात समझ नहीं आई। <clears throat> कोई एक मेजरमेंट बताओ कैसे फिर आप चिप्स खरीदोगे अगर आप डायरेक्ट फैक्ट्री में चले गए,
पैकेट तो बनते ही है वहाँ दस पैकेट दे दो। पैकेट तो वहीं से ही बनते
कोई और बताओ। मेजरमेंट तो यही है जो योगेश ने बताया, भाई पैकेट दे दो, हर वेट का, हर इक्वल वेट का सेम पैकेट बना दो, जितने पैकेट चाहिए होंगे मैं खरीद लूँगा। योगेश ने बोला बात तो सही है। ऐसे ही जब मैंने कैपिटल लगानी है, लोगों से पैसा कलेक्ट करने गए ना, RAJPURA के लोगों से, CHANDIGARH के लोगों से, दिल्ली के लोगों से पैसा उठ-, उठाने गए, क्योंकि योगेश के पास अपना था सिर्फ ओन कैपिटल जो थी, ओन कैपिटल जो थी सिर्फ पंद्रह लाख की थी, लेकिन बिजनेस में मेरे को चाहिए पचास लाख, तो आउटसाइड कैपिटल मेरे को कितनी चाहिए, आउटसाइड कैपिटल चाहिए पैंतीस लाख रुपए की। मुझे पता लगा योगेश को कैपिटल चाहिए और बाहर वाले लोगों से चाहिए। मैं भी आ गया, मैंने अपने बैग में से उठाए ये बड़े बड़े चिल्लर्स, मैंने कहा ये ले इतने की कैपिटल दे दे। कहते भाई ये ऐसे नहीं चलेगा इतने की कैपिटल, ये कौन सा प्रोडक्ट है, चिप्स के पैकेट तो मैं एक बार के लिए फिर भी सोच सकता था, पोटली में इतने सारे चिप्स आ गए या मुट्ठी भर के चिप्स, ये तो कैपिटल लगाना भाई, पैसा लगाना है तो इंटेंजिबल चीज है। एक बार कुछ तो कॉमन मेजरमेंट होना चाहिए जिस पे आप कैलकुलेट कर सको किसी चीज को। तो योगेश ने, योगेश आया मेरे पास चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास कंसल्टेंसी लेने। मैंने बोला हम नहीं आ सकते, अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। योगेश ने बोला पुराना स्टूडेंट हूं, मैंने तर्स खा के सौ रुपया ज्यादा लिया, मैंने अपॉइंटमेंट दे दी। योगेश ने अपनी समस्या बताई, पचास लाख रुपए से दुकान शुरू करना चाहता हूं बिजनेस, लेकिन एज अ दुकान नहीं, एज अ पार्टनरशिप भी नहीं, एज अ कंपनी। कहता हूं लेकिन मेरे को ना पंद्रह लाख रुपए तो मेरे पास हैं, इसकी समस्या नहीं है। पैंतीस लाख रुपए जो मैंने लोगों से लेने हैं, कोई चिल्लर भर के लेके आ रहा है इतना सारा, कोई बैग की पोटले भर के लेके आ रहा है, भाई मैं उसको कैसे बोलूं आपके कितने की कैपिटल है। मैंने बोला यार कोई बड़ी बात नहीं है, बड़े सही बंदे के पास आए हो आप, आपको कंसल्टेंसी मिलेगी अच्छे से, सौ रुपये एक्स्ट्रा भी आपने दिया है। मैंने बोला एक यूनिट को ना आप अपने ना एक यूनिट को एक प्राइस फिक्स कर लो। मैंने कहा, योगेश कहता कैसे, मैंने कहा जाओ एक चिप्स का पैकेट लेके आओ, कहते दस रुपए दो। मैंने कहा बस बात खत्म। एक यूनिट को ना डिसाइड कर लो कि आपका एक यूनिट है और वो दस रुपए का एक है चिप्स का पैकेट। तो बताओ अगर मेरे को टोटल पैंतीस लाख रुपए के, सेम वही बात कर रहा हूं जो जिस पे परसों मैंने डांटा था लहर को, सेम वही बात, अगर पैंतीस लाख रुपए टोटल मेरे को इकट्ठा करना है, एक यूनिट दस ला-, एक यूनिट दस रुपए का है, तो कितने पैकेट्स आ जाएंगे टोटल?
तीन लाख का।
टोटल कितने यूनिट्स हो जाएंगे? टोटल यूनिट्स हो जाएंगे पैंतीस लाख, दस रुपए का एक है तो साढ़े तीन लाख, साढ़े तीन लाख यूनिट्स हो गए, यानी कि साढ़े तीन लाख चिप्स के पैकेट्स हो गए। अब जिस जिसको चिप्स के पैकेट खरीदने हैं, प्राची कहती मेरे पास बीस रुपए हैं, दो पैकेट आ जाएंगे। मैंने बोला मेरे पास दस हजार रुपए हैं, वन थाउजेंड पैकेट आ जाएगा। किसी के पास पांच हजार रुपए हैं, पांच सौ पैकेट आ जाएंगे। तो आपने क्या किया, अपने कंपनी की कैपिटल को एक कॉमन यूनिट में डिवाइड कर दिया और आपने बोला कांदा ले लो, शेयर्स ले लो। समझ में आई बात? यानी आप लोगों ने क्या बोला, पैंतीस लाख रुपए को साढ़े तीन लाख पैकेट में डिवाइड कर दिया। अब जिसको जितने पैकेट चाहिए, एक बंदा आया कहता साढ़े तीन लाख पैकेट चाहिए, मैंने कहा हाँ ऐसे ही लोग चाहिए। एक ही बार में आपने उसको साढ़े तीन लाख पैकेट दिए, पैंतीस लाख रुपए उसे ले लिया। मतलब आप एक तरह से बन गए दुकानदार। आपने उसको क्या दिए, पैसे, सॉरी आपने उसको क्या दिया, कैपिटल दे दी, उसने आपको पैसे दे दिए। अब योगेश सोच रहे हैं मन ही मन में, बिजनेस तो बहुत बढ़िया है, लेकिन पब्लिक भी बेवकूफ नहीं है। पब्लिक कहेगी आप मुझसे पैसा ले रहे हो भाई, कुछ तो रिटर्न में दो कि नहीं दो। एलआईसी करवाने जाते हो, बैंक में पैसे जमा करवाने जाते हो, कुछ ना कुछ स्लिप लेते हो कि नहीं लेते, तो उस स्लिप को बोला जाता है सर्टिफिकेट। तो अब देखो यूनिट को मैं क्या बोलूंगा, यूनिट को मैं बोलूंगा शेयर्स। क्या बोलूंगा?
कंपनी वाले अपने इस यूनिट का नाम रख देते हैं, कॉमन यूनिट का नाम शेयर्स। तो कंपनी वाले कहते हैं हम तीन लाख पचास हजार शेयर्स बेचना चाहते हैं, जिसने खरीदना है खरीद लो, अब आपकी मर्जी है। लहर कहते हैं अपने पास तो सिर्फ दस रुपए है, मैं तो बस ये जताना चाहती हूँ मैं भी उस कंपनी में मालिक हूँ, लेकिन टोटल पैसा है पचास लाख। लहर भी मालिक है लेकिन सिर्फ दस, दस रुपए के बदले में। वो क्या मालिक काउंट होगा? The answer is yes. अब हम अकाउंटेंट लोग हैं, हम अमाउंट पे नहीं जाएंगे, हम टेक्निकल कॉन्सेप्ट पे जाएंगे। प्राची ने बीस रुपए के खरीदे, लहर ने दस रुपए के, मैंने खरीदे पांच हजार रुपए के, हम सब मालिक हैं लेकिन रेशियो अलग है। अब जितना प्रॉफिट मिलेगा उसको दस रुपए के बदले में प्रोपोर्शनेट में मिलेगा, मुझे पांच हजार के प्रोपोर्शनेट में मिलेगा।
मैं अभी चेयरमैन।
आप चेयरमैन हो। हाँ, तो चीज समझ में आई, शेयर्स और शेयर्स कैपिटल कितने हैं। अब यहां पे देखो मेरे पास टोटल शेयर्स कितने हैं। अब मैं कंपनी की टोटल की बात कर रहा हूं, आउटसाइडर या योगेश की नहीं। मेरे पास टोटल शेयर्स थे कितने, पांच लाख रुपए। पता है ये कैसे आए पांच लाख शेयर्स? क्योंकि मेरी शेयर कैपिटल थी पचास लाख रुपए। तो अगर मैं कहूं एक यूनिट, एक यूनिट को मैं बोलता हूं एक शेयर, तो एक शेयर का प्राइस आपने कितना डिसाइड कर लिया, rupees ten, rupees ten पर शेयर। तो देखा जाए फिर अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो उसको बोला जाता है शेयर कैपिटल। तो मेरी शेयर कैपिटल कितनी हो गई, पचास लाख रुपए। किसको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि शेयर्स किसको बोलते हैं, शेयर कैपिटल किसको बोलते हैं? शेयर्स जब आपको समझ में आए तो चाहे रिलायंस कंपनी हो, चाहे इंफोसिस, चाहे टाटा, अगर आप उसको कहते हो ना कि एक शेयर कितने का है, तो ये चीज होती है। जब हम कहते हैं ना हमने किसी कंपनी में शेयर्स खरीद रखे हैं, तो उसका ये मतलब होता है पूरी कंपनी अपनी टोटल कैपिटल को एक कॉमन यूनिट में डिवाइड कर देती है। जैसे मैंने कितने में कर दिया, दस रुपए में। आप बीस रुपए का कर दो, आप एक रुपए का कर दो, एक रुपए से कम नहीं कर सकते, ये रूल है गवर्नमेंट का, एक रुपए से कम नहीं कर सकते। एक रुपए से करके आप एक रुपए का कर दो, आप तीन रुपए का कर दो, आप पांच का, आप दस का। जनरली सारी कंपनीज ना दस रुपए का रखती हैं, क्योंकि इतना छपरी भी नहीं रखते वो, हमारा कंपनी का शेयर है एक रुपए का। जनरली चलता है आपके पास टेन रुपीज का। तो सारी शेयर कैपिटल को मैं क्या करता हूं, दस रुपए के हिसाब से शेयर्स में डिवाइड कर देता हूं। किसी को नहीं समझ में आता, चिप्स का पैकेट समझ लो, चिप्स का पैकेट दस रुपए का है ना, आपने एक चिप्स का पैकेट खरीदा, पैकेट तो मिला एक, पैसे गए दस रुपए। तो एक पैकेट या एक यूनिट को बोलते हैं वन शेयर।
ऐसे भी कर सकते हैं, दस दस वाले भी रखते बीस बीस वाले भी, पाँच पाँच वाले।
हाँ, ऐसे भी रख सकते हैं, बिल्कुल ये भी हो सकता है। तो वो कैटेगरीज अलग हो सक जाएंगी। जैसे ये पचास लाख की कैटेगरी है ना शेयर कैपिटल, तो आपका फ्यूचर में काम अच्छा चल पड़ा, आपने बोला मेरे को ना बीस लाख की कैपिटल की और जरूरत है, अब मैं पचास रुपए का एक शेयर रख देता हूं, वो भी अलाउड है।
अब इसमें से क्या होता है, ध्यान से देखो, टोटल कितने शेयर्स है हमारे पास, पचास लाख की कैपिटल है तो पाँच लाख शेयर्स हैं, शेयर्स हैं पाँच लाख, ठीक है।
पाँच
अभी तक आप लोगों ने पंद्रह लाख रुपए योगेश के पास थे, पैंतीस लाख बाहर, तो आप लोगों ने क्या किया, अब वो वाले कॉन्सेप्ट को छोड़ दो पंद्रह और पैंतीस को, अब यहाँ से नई शुरू कर रहा हूँ चेन। पाँच लाख शेयर्स हैं, दस रुपए का एक है, टोटल कैपिटल कितनी हो गई, पचास लाख। योगेश ने बोला अभी ना मुझे सारे पैसे नहीं चाहिए, टोटल कैपिटल तो मैं बिजनेस में इतना रखना चाहता हूं, अभी मैं सिर्फ फोर लाख शेयर्स इशू करना चाहता हूं, four lakh shares at the rate of rupees ten, तो टोटल बन जाएगा फोर्टी लाख। मतलब आपने बोला अभी दस लाख रुपए मैं फिर से कल को बेच दूंगा, मतलब आप ये सोचो शेयर्स क्या है, आपने बेचने हैं, आप कल को बेच दोगे, अभी आप सिर्फ कितने बेचना चाहते हो, चार लाख, क्योंकि आपको भी चालीस लाख रुपए की जरूरत थी। इतना पॉइंट समझ में आ गया। दो ही पर्सन आए खरीदने वाले, दो ही पर्सन आए खरीदने वाले, एक ने खरीद लिए तीन लाख शेयर्स और एक ने खरीद लिए एक लाख शेयर्स। ये कैटेगरी समझ में आ गई। अगर एक ने तीन लाख शेयर्स खरीदे होंगे तो दूसरे ने कितने खरीदे होंगे, एक लाख। एक शेयर कितने का था, टेन रुपीज का, तो ये बंदा आपको कितने पैसे देगा, तीस लाख रुपए, तीन लाख इंटू दस, ये कंपनी को दे देगा पैसे।
तीस लाख।
कंपनी इसके बदले में शेयर सर्टिफिकेट देगी, मतलब कि स्लिप काट के दे देगी, जिसपे क्या लिखा जाएगा, शेयर होल्डर का नाम। जो शेयर्स खरीद रहा है ना उसको बोलते हैं शेयर खरीदने को, इस चैप्टर में बोलते हैं सब्सक्राइब करना। आप नॉर्मली भी तो वो देखते हो ना, अपनी एप्स चलाते हो तो कहते हैं ना सब्सक्राइब, सब्सक्रिप्शन ले ली, हॉटस्टार की सब्सक्रिप्शन ले ली, नेटफ्लिक्स, नेटफ्लिक्स की सब्सक्राइब कर लिया आपने, तो मतलब खरीद लिया ना, तो ये वो चीज होती है। तो आपने तीस लाख रुपए खरीद के शेयर सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा कि होल्डर का नेम क्या है, उसको बोलते हैं शेयर होल्डर, जिसने शेयर खरीदे, ठीक है, तीन लाख शेयर्स हैं, इतने का एक है, इस डेट को है, ये वो। जो दूसरे वाला था वो था डीट, था कितने का, दस रुपए का शेयर, इसने दिए सिर्फ आठ रुपए, तो कंपनी को इसने कितने पैसे दिए होंगे टोटल, वन लाख शेयर खरीद रहा है, कहता मेरे पास अभी दस रुपए नहीं है, अभी आठ रुपए ले लो, आठ लाख रुपए, एक लाख को आठ से मल्टीप्लाई कर दिया नलायकों, तो कितने बन गए, आठ लाख रुपए बन गए।
हम्म, आठ लाख।
इसको बोला जाता है लायक बेटा, subscribed and fully paid up. मैंने सब्सक्राइब किए, खरीदे तीन लाख, फुल्ली पेड अप, पूरा का पूरा पैसा दे दिया भाई, टेंशन नहीं रखने का, सारे पैसे एक ही बार में दे दो, कोई इंस्टॉलमेंट नहीं। एक होता है लायक, तो दूसरा कौन सा होता है डीठ, नलायक बेटा। इसने क्या किया, शेयर तो सब्सक्राइब किया one lakh but not fully paid up.
चीज समझ में आई? अब आते हैं अब Balance Sheet में, फिर से अब आपको मैं ये समझाता हूं। तो शेयर कैपिटल अब आपको समझ में आ गई, शेयर कैपिटल क्या होती है, कंपनी की टोटल कैपिटल। उसके पह-, पहला क्या होता है, ऑथराइज शेयर कैपिटल। अब यहां पे देखो ऑथराइज शेयर कैपिटल हमारे क्वेश्चन में क्या थी, 50 लाख रुपए। अभी अभी मैंने यही पिक्चर में लिया था ना, टोटल मेरे पास शेयर कैपिटल कितनी है, 50 लाख, तो उसको बोलते हैं ऑथराइज शेयर कैपिटल, यानी कि सबसे बड़े कौन, दादाजी। उसके बाद आता है इश्यूड शेयर कैपिटल, जितना आप बेचना चाहते हो। इस कम, इस क्वेश्चन में हमने कितने बेचे थे, 4 लाख शेयर्स, थोड़ा सा कम, यानी कि पिताजी, पिताजी कभी दादाजी से बड़े नहीं हो सकते, टेक्निकल बात है। उसके बाद है सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल, बच्चे, एक बच्चा नलायक, एक बच्चा लायक। लायक कौन सा था, 3 लाख वाला, जिसने पूरे 10 रुपए दे दिए, subscribed and fully paid up. एक होता है subscribed and not fully paid up. तो ये होता है पूरा शेयर कैपिटल का कॉन्सेप्ट। 4 नंबर का क्वेश्चन आता है इस चैप्टर में से। सबसे पहले मैंने क्या बताया, कौन सा क्वेश्चन आता है, मेजर हेड या सब हेड वाला, या फिर ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आता है इसी का। आपको ना इस क्वेश्चन में बड़ा सारा डेटा दिया होता है कि एक कंपनी की ऑथराइज शेयर कैपिटल इतनी है, 10 रुपए का एक शेयर है, उसने इतने दे दिए, उसने पूरे दे दिए, इसने इतने, तो आप इसकी कैटेगरी बनाओ। तो आपको ऐसे कैटेगरी बनानी होती है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, ऑथराइज शेयर कैपिटल के सामने मैं लिख देता हूं एक बार आपको समझाने के लिए, आप नहीं लिखना, 50 लाख। फिर मैं इश्यूड शेयर कैपिटल के सामने लिख दूंगा 40 lakh. Subscribed and not fully paid up में कितने थे, 30 लाख,
इशूड वाले में चार लाख में आएगा।
40 लाख। कैपिटल लिख रहा हूं, नंबर ऑफ शेयर्स नहीं, रुपीस की बात हो रही है। और subscribed and not fully paid up के सामने कितना लिखूं, 8 लाख। करो इसको नोट, लिख लो 50 लाख, 40 लाख। 50 और 40 के बाद आपको दो लाइनें नजर आ रही हैं, 50 और 40 के नीचे दो लाइनें लगानी है। क्या इसका भी रोल है? जी हाँ, बस उसके सामने भर दो, ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल के सामने भर दो 50 लाख।
ये नोट नंबर में भर रहे हैं कौन से करंट है?
नहीं नहीं, रुपीज में, चाहे करंट में भर दो चाहे प्रीवियस में भर दो, वो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भरना होता है जो मैं, अगर मैं आपको भरवाऊंगा करंट में भर दिया करो, अगर वहां पे स्पेस नहीं है तो साइड पे भर दिया करो। यहां तक किसको क्लियर है? अब आपको शेयर्स का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब कम से कम मुझे ये लगेगा बार बार मेरे को शेयर्स का कॉन्सेप्ट नहीं सिखाना पड़ेगा। अब मैंने क्या किया, किसी कंपनी में जो 30 लाख के शेयर खरीद लिए ना मेरे लिए, सुनो अब जल्दी से, अब आप सुनते हो ना पार्ट, वहां पे एसेट साइड पे इन्वेस्टमेंट आ रही होती है, दिस इज इन्वेस्टमेंट। मैंने अगर किसी कंपनी के शेयर खरीद के रख लिए कि कल को प्रॉफिट होता रहेगा, मुझे 30 लाख के बदले में प्रॉफिट मिलता रहेगा, यानी मैंने उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर दी। शेयर कैपिटल के 4 हेड, क्या हम इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि पिताजी दादाजी से बड़े नहीं हो सकते। सबसे पहले ऑथराइज शेयर कैपिटल, फिर इश्यूड, फिर सब्सक्राइब्ड। सब्सक्राइब में पहला बेटा लायक, subscribed and fully paid up, दूसरा subscribed and not fully paid up. और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या पार्ट्स है? सबसे पहला balance sheet, P and L account, cash flow statement, fourth changes in equity, और पांचवा एक्सप्लेनेटरी नोट्स। आज के लिए इतना ही।